Hi, Rajeev Sharma from myetutors.com, जहां iit jee, neet और cbse chemistry के साथ एसोसिएटेड फंडामेंटल कंसेप्ट्स और प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स मैं आपके लिए लेके आता हूं। और इस एपिसोड में मैं preferential electrolysis डिस्कस कर रहा हूं। और जैसा आप देखें तो ये मेरी वेबसाइट है और इस वेबसाइट पे आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, जैसे ये क्लास इलेवेंथ और class 12 का chemistry का कोर्स है। अब ये जो कोर्स है ये लेसन्स में डिवाइडेड हैं और लेसन्स फर्दर टॉपिक्स में डिवाइडेड हैं और हर topic के साथ आपको प्रैक्टिस असाइनमेंट्स मिलेंगी, उसमें सब्जेक्टिव टेस्ट है, उसके साथ सब्जेक्टिव ऑनलाइन टेस्ट है और एमसीक्यू टेस्ट है। तो ये सब चीजें जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपनी chemistry को एक नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हैं। Welcome back. तो यदि आपने preferential electrolysis को प्रॉपरली अंडरस्टैंड करना है तो आपको एक्टिविटी सीरीज या रिएक्टिविटी सीरीज के कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। और यदि आप उन कंसेप्ट्स को दोबारा रिव्यू करना चाहते हैं या उसमें और क्लैरिटी चाहते हैं तो जो लेफ्ट कॉर्नर पे जो कार्ड डिस्प्ले हो रहा है उसको फॉलो करके आप अपने कंसेप्ट्स को दोबारा से रिव्यू कर सकते हैं। तो चले क्लास में और देखें कि किस तरह से हम preferential electrolysis के साथ एसोसिएटेड कंसेप्ट्स को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो preferential electrolysis हो जाएगा जब हम कोई सोल्यूशन ले रहे हैं और उसमें एक से ज़्यादा कैटायंस या एक से ज़्यादा anions प्रेजेंट है, तो उसमें हम देखते हैं कि किस तरह से वो anions या cations कौन सा प्रेफरेबली ऑक्सीडाइज होगा या रिड्यूस होगा। तो उसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम preferential electrolysis का कंसेप्ट की हेल्प लेते हैं। तो हम देखते हैं किस तरीके से preferential electrolysis होता है। तो सबसे पहले यदि हम देखें तो electrolysis का बिल्कुल basic स्कीमेटिक डायग्राम जो हो जाएगा वो ये है कि इसमें अब, अ, जो basic स्कीमेटिक डायग्राम है इसमें हम ये देख रहे हैं कि this is schematic diagram of electrolysis. और electrolysis का मतलब हो जाएगा कि हम बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी पास करके जो अ, electrolyte है उसको हम, या जो कंपाउंड प्रेजेंट है उसको ब्रेक कर रहे हैं इनटू इट्स आयंस, तो उसको हम electrolysis कह देंगे, या उसको हम इस तरीके से कह सकते हैं when electrical energy is used to convert into chemical energy, so that is known as electrolysis. तो अब हम ये जो स्कीमेटिक डायग्राम में देख रहे हैं, ये हम बैटरी यूज कर रहे हैं। तो जैसे मैंने बताया कि हम एक्सटर्नल करंट सप्लाई करेंगे, तो यहाँ से हम देखें तो ये जो positive terminal of the battery है हमने इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट किया हुआ है। तो हम देखें कि हमने ये जो positive terminal of the battery है ये इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट किया है, और ये जो negative terminal of the battery है ये इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट किया है। तो अब इसीलिए हम इसको कह देंगे, जहां पे हमने positive terminal of the battery connect किया है उसको हम कह देंगे anode, और जहां negative terminal of the battery connect किया है उसको कह देंगे cathode. तो इस तरीके से ये basic है जो हम यूज करते हैं कि cathode और anode, cathode हमेशा negative terminal of the battery के साथ कनेक्ट करेंगे और anode हमेशा positive terminal of the battery के साथ कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे anode पे हमेशा oxidation होगी और cathode पे हमेशा reduction होगी। और क्योंकि हम एक इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइटिक सोल्यूशन ले रहे हैं, ये जो सोल्यूशन हम दिखा ब-, ब-, यहाँ पे है ये कोई electrolyte का सोल्यूशन है, और जो electrolyte होता है वो एक ऐसा सब्सटेंस होता है which will dissociate into ions. तो अब electrolyte हमेशा डिसोसिएट करेगा इनटू आयंस में, और जो reduction होगी वो हमेशा केटायंस की होगी और जो oxidation होगी वो हमेशा anions की होगी। तो इस तरह से electrolysis का basic concept है। अब हम नेक्स्ट आगे देखते हैं, स्टार्ट करते हैं कि electrolysis में यदि हम सपोज molten NaCl ले रहे हैं, अब molten NaCl ले रहे हैं तो उसमें जो हो जाएगा कि हम देख रहे हैं electrolysis कैसे होगी। तो this is molten sodium chloride. अब molten sodium chloride में हमने क्या किया है कि यहाँ पे sodium chloride लिया है, उसको molten स्टेट में कर दिया है, और उसको सेम हमने यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी जो है इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट किया है। Positive terminal of the battery हम इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और negative terminal of the battery हम इस इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। तो स-, वही हो जाएगा, this would be anode and this is cathode. अब यदि हम देखें तो यहाँ पे जो प्रो-, क्योंकि दो ही आयंस हैं, यहाँ पे हमारे पास एक केटायन है और एक एनायन है। अब केटायन की reduction होनी चाहिए, एनायन की oxidation होनी चाहिए, और क्योंकि यहाँ सिंगल सिंगल है तो हमारे को प्रोडक्ट सेम, अ, में कोई मतलब प्रेफरेंशियल कुछ नहीं होगा यहाँ पे। यहाँ पे सोडियम सॉलिड जो हो जाएगा वो हमारे को मिलेगा एट cathode, और यहाँ क्लोराइड, क्लोरीन गैस जो है, बेसिक क्लोराइड आयंस जो है वो क्लोरीन गैस में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो हमें क्लोरीन गैस जो हो जाएगी एक प्रोडक्ट मिलेगा और सोडियम सॉलिड जो हो जाएगा दूसरा प्रोडक्ट मिलेगा। तो इस तरह से जब हम मोल्टन कोई भी सोल्यूशन लेंगे, सपोज इस Sodium chloride की जगह मैं यहाँ पे से, अ, पोटेशियम ब्रोमाइड ले लूँ, तो पोटेशियम ब्रोमाइड में यहाँ आ जाएगा पोटेशियम मिलेगा और यहाँ पे हमें ब्रोमीन मिलेगी गैस। तो और उसके हिसाब से हमें इसमें पोटेंशियल चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि हमें उसी हिसाब से इसके इस सर्किट में पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा कि जो reduction, अ, इसकी सोडियम के reduction या क्लोरीन के, क्लोरीन या ब्रोमीन की oxidation हो सके, तो उसके हिसाब से हमें पोटेंशियल अप्लाई करना। तो अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि यदि कंसंट्रेटेड सोल्यूशन को हमें electrolysis करना है तो हम कंसंट्रेटेड सोल्यूशन का electrolysis कैसे करेंगे। अब यहाँ पे ये तीन केसेस क्रिएट होते हैं। सबसे पहला जो केस था वो बेसिकली molten, uh, solution, uh, molten solution का था, uh, कि किसी भी electrolyte का हमने molten सोल्यूशन क्रिएट कर लिया, तो वो उस molten सोल्यूशन में यदि हम electrolysis करेंगे तो उसके प्रोडक्ट्स क्या होंगे। आपको क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि मोल्टन कैल्शियम क्लोराइड की हम electrolysis कर रहे हैं तो क्या प्रोडक्ट्स होंगे। तो मोल्टन कैल्शियम क्लोराइड होगा तो उसमें preferential electrolysis नहीं होगी। वैसे ही अब हम जब सेकंड देख रहे हैं, सेकंड जो हमारा केस ले रहे हैं उसमें हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास कंसंट्रेटेड सोल्यूशन है। तो कंसंट्रेटेड सोल्यूशन है मीन्स उसमें हमने जो electrolyte है उसकी कंसंट्रेशन, अ, ज़्यादा कर रखी है, तो this is concentrated, uh, sodium chloride solution. तो जैसे आप इसमें देख रहे हैं कि यहाँ पे 26% N A C L को, 26% N A C L को हम इंजेक्ट कर रहे हैं और यहाँ से हम वाटर को इंजेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो cathode जो है उस पे जो रिएक्शन हो सकते हैं, अब cathode पे क्या रिएक्शन होगा? cathode पे जो रिएक्शन होगा वो सबसे पहला हो सकता है कि सोडियम, क्योंकि जो पॉजिटिव आयंस हैं या केटायंस हैं वो रिड्यूस करेंगे, तो फर्स्ट हो जाएगा सोडियम कैन रिड्यूस, तो sodium can form sodium solid. First जो है केस ये हो सकता है। सेकंड, क्योंकि यहाँ पे वाटर की भी सेल्फ आयनाइजेशन हो रही है, यदि हम इसको देखें कि, अ, 2 moles of water plus 2 electrons, it will give H two plus two O H minus ions. तो हमारे पास ये दोनों बेसिकली प्रोबेबल रिएक्शंस हो सकते हैं। अब यदि हम इसका ई नॉट सेल देखें, और यदि आपको क्लैरिटी नहीं है कि हम एक्टिविटी सीरीज या रिएक्टिविटी सीरीज के हिसाब से इसे कैसे डिसाइड कर सकते हैं, तो जो लेफ्ट ऊपर कॉर्नर पे आपको कार्ड डिस्प्ले हो रहा है उस कार्ड को फॉलो करके आप देख सकते हैं कि अपने कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं कि हम किस तरीके से डिसाइड करेंगे कि oxidation और reduction में जो पोटेंशियल्स हैं उसको हम कैसे कंसिडर करते हैं। अब यहाँ पे जो इसका oxidation पोटेंशियल है या इसका reduction पोटेंशियल जो है Sodium का, वैसे इसकी reduction हो रही है तो reduction पोटेंशियल ऑफ Sodium जो है it is minus two point seven one volts, और जो हाइड्रोजन की reduction हो रही है, वाटर की जो reduction होकर के हाइड्रोजन कन्वर्ट हो रही है, इसकी जो reduction पोटेंशियल है it is point eight three volts. अब जो मैंने वहाँ पे उस वीडियो में कंसेप्ट बताया उसको ब्रीफली आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से हम नंबर लाइन लेते हैं और नंबर लाइन पे हम ये देखते हैं यहाँ पे बीच में ज़ीरो जो हाइड्रोजन का हम पोटेंशियल लेते हैं, स्टैंडर्ड पोटेंशियल लेते हैं, और उसके बाद जो सपोज ये माइनस, ये जो है नेगेटिव एक्सिस है, ये पॉजिटिव एक्सिस है। अब Sodium का पोटेंशियल यहाँ कहीं लाई कर रहा है minus two point seven one volt, और जो ये हाइड्रोजन का हम पोटेंशियल बोल रहे हैं वो यहाँ है, it is closer to zero, it is point eight three volts. अब क्योंकि पॉइंट एट थ्री वोल्ट ज़्यादा क्लोजर है टुवर्ड्स ज़ीरो, तो इसलिए इसका preferred, this would be preferably reduced, so this is preferred और ये रिएक्शन प्रेफर्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे इसीलिए आपको बताया गया है कि ये hydrogen one of the products है, तो हाइड्रोजन यहाँ पे एक प्रोडक्ट बन रहा है। तो अब हम देखें रिएक्शन एट anode क्या होगा। अब anode पे जो फर्स्ट है वो है क्लोराइड आयंस जो है उसकी oxidation हो सकती है, तो क्लोराइड आयन oxidation होकर chlorine gas plus electrons release करेंगे, तो ये हो जाएगा फर्स्ट रिएक्शन, ये हो जाएगा। सेकेंड रिएक्शन जो हो जाएगा कि वाटर जो है उसको, उसमें हम उसकी oxidation कर सकते हैं, तो it would give oxygen gas plus two H plus ions. तो इस तरीके से हमारे पास प्लस टू इलेक्ट्रॉन्स, ये oxidation का रिएक्शन आ जाएगा। अब यदि हम इसके पोटेंशियल्स देखें तो इसका पोटेंशियल जो है oxidation पोटेंशियल हो जाएगा minus one point three six volt हो जाएगा, और इसका पोटेंशियल हो जाएगा minus one point two three volts. Water का जो है, वाटर की जब, अ, बेसिकली ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है तो उस केस में उसका one point two three volt हो जाएगा माइनस में, और जो क्लोरीन का है दैट इज one point three six volts. अब ये oxidation पोटेंशियल्स हैं, अब हम इसको जब reduction पोटेंशियल में कन्वर्ट करेंगे तो इसके साइन इन्वर्ट हो जाएंगे, तो ये आ जाएगा one point three six volts and this would be one point two three volts. तो अब इसमें यदि सेम नंबर लाइन पे हम प्लेस करें तो अब यह वन पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट यहाँ पे है, सपोज दिस इज one point three six volt, और यहाँ पे है वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट्स। अब वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट्स जो है टुवर्ड्स लेफ्ट लाई कर रहा है, और जो एलिमेंट या जो जिसका पोटेंशियल लेफ्ट हैंड साइड पे लाई कर रहा होता है oxidation में, जब oxidation रिएक्शन हम कंसिडर कर रहे हैं तो वो प्रेफरेबली ऑक्सीडाइज होता है। तो यहाँ पे थियोरेटिकली ये होना चाहिए कि जो है ऑक्सीजन गैस इवॉल्व होनी चाहिए, पर क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन जो है उसका जो काइनेटिक है, काइनेटिक यदि रिएक्शन काइनेटिक्स देखें तो वो उतना, अ, विगरस नहीं है, पर क्लोरीन की oxidation मच मोर विगरस हो जाएगी। और क्योंकि क्लोरीन की oxidation विगरस हो जाएगी तो यहाँ पे इसीलिए क्लोरीन गैस इवॉल्व होगी। तो यहाँ पे जो हमारे प्रोडक्ट्स हो जाएँगे, जब हम concentrated NaCl solution की electrolysis कर रहे हैं तो उस समय हाइड्रोजन हमारा प्रोडक्ट हो जाएगा एट cathode और क्लोरीन हमारा प्रोडक्ट हो जाएगा एट anode. तो इस तरीके से हम anode और cathode पे प्रोडक्ट्स क्रिएट करेंगे जब हमारे पास concentrated sodium chloride solution होगा। अब नेक्स्ट आगे देखें तो थर्ड जो है, थर्ड केस जो हो जाएगा उसमें हम जो है बेसिकली डाइल्यूट सोल्यूशन ले रहे हैं of NaCl, dilute solution of NaCl, या इसको dilute solution of aqueous NaCl भी बोल सकते हैं। तो अब जब हम डाइल्यूट सोल्यूशन ले रहे हैं तो डाइल्यूट सोल्यूशन में इस तरीके से हो जाएगा कि ये हमारा डाइल्यूट सोल्यूशन हो गया। अब हम इसको, अब सेम इसमें वैसे ही रिएक्शंस होंगे जैसे हमने पहले देखे हैं। तो अब इसमें anode पे रिएक्शन, anode पे जो रिएक्शंस हो जाएँगे वो हो जाएगा कि chloride ions will get oxidise to chlorine gas and an electron, और H2O will oxidize as half O2 plus 2H plus ions plus 2 electrons. तो cathode पे जो रिएक्शन हो जाएँगे वो होएगा sodium ions plus an electron will give sodium solid and it would be water plus 2 electrons will give H2 plus 2OH minus ions. तो हमारे पास ये हो जाएगा। अब इसमें वैसे ही होगा क्योंकि सोडियम का पोटेंशियल जो है reduction पोटेंशियल हाइड्रोजन के reduction पोटेंशियल से लेफ्ट हैंड साइड पे लाई कर रहा है, तो इसीलिए hydrogen would be one of the products. तो डाइल्यूट सोल्यूशन में hydrogen would be one of the products. अब यहाँ पे क्लोरीन और ऑक्सीजन के बीच में हमने देखना है, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि इस केस में अब क्या है, क्लोरीन की कंसंट्रेशन उतनी नहीं है पर जो है वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो यहाँ पे oxygen would be one of the products. तो बहुत डाइल्यूट सोल्यूशन जब हम ले लेंगे तो उसमें कि cathode पे जो हो जाएगा, cathode पे जो प्रोडक्ट हो जाएगा that would be hydrogen, and anode पे जो प्रोडक्ट हो जाएगा That would be oxygen. तो यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन प्रोडक्ट आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि सेम NaCl हम ले रहे हैं और उसको तीन डिफरेंट कंडीशंस में जब हम रिएक्ट करा रहे हैं या electrolysis करा रहे हैं तो उसमें उसके हर बार प्रोडक्ट्स डिफरेंट आ रहे हैं। क्योंकि जब हम molten ले रहे थे तो उसमें हमारे पास सोडियम और क्लोर, सोडियम मेटल और क्लोरीन गैस आया। जब हमने कंसनट्रेटेड लिया तो हमें हाइड्रोजन और क्लोरीन गैस प्रोडक्ट्स आए। यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्रोडक्ट्स आएंगे जब हम बहुत ज़्यादा डाइल्यूट सोल्यूशन लेंगे। अब इसके अलावा एक केस और है जो हम देख सकते हैं, उसमें हम ये है कि सपोज हम एक कोई मेटल ले रहे हैं और उसमें हम अभी तक हम मैंने ये तीनों जो केसेस डिस्कस किए हैं इसमें एक चीज़ कांस्टेंट रखी है कि मैंने इनर्ट इलेक्ट्रोड्स लेकर के डिस्कस किए हैं कि चाहे Sodium chloride का डाइल्यूट सोल्यूशन था, चाहे कंसनट्रेटेड सोल्यूशन था, चाहे molten सोल्यूशन था, तीनों केसेस में इनर्ट इलेक्ट्रोड्स थे। इनर्ट इलेक्ट्रोड्स का मतलब ये हो जाएगा कि the electrodes are not participating in the reaction, तो इसलिए हम उसके इनर्ट इलेक्ट्रोड बोल रहे हैं। अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं जिसमें इनर्ट इलेक्ट्रोड नहीं ले रहा हूं। सपोज मैं silver nitrate की electrolysis कर रहा हूं यूजिंग सिल्वर इलेक्ट्रोड्स। अब सिल्वर इलेक्ट्रोड्स के साथ मैं silver nitrate की कर रहा हूं तो यहाँ पे जो रिएक्शंस हो जाएंगे हमारे पास cathode पे जो रिएक्शन हो जाएगा, cathode पे आ जाएगा कि silver ions would get reduced to silver metal, और सिमिलरली क्योंकि एक्वस सोल्यूशन है, silver nitrate का एक्वस सोल्यूशन की मैं electrolysis कर रहा हूं, तो यहाँ पे सेकेंड जो है इसमें हो जाएगा कि basically water will basically get reduced and it would produce hydrogen plus OH minus ions. अब यदि हम इसके पोटेंशियल्स देखें तो ई नॉट जो है इसका हो जाएगा, reduction पोटेंशियल जो है प्लस एट, एट पॉइंट एट वोल्ट्स है, और इसका जो है ई नॉट जो है it is minus point eight three volts. अब क्योंकि सिल्वर का पोटेंशियल जो है reduction potential towards positive side है, तो इसीलिए सिल्वर जो है इसमें रिड्यूस करेगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास प्रोडक्ट आएगा वो सिल्वर मेटल डिपॉजिट होगा एट cathode, और जो anode पे प्रोडक्ट हो जाएंगे, अब anode पे यदि हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक तो जो केस है वो तो सेम हो जाएगा कि नाइट्रेट आयंस हैं हमारे पास। अब नाइट्रेट आयंस की रिडक्ट जो oxidation है वो नहीं हो सकती, this reaction is not possible. अब ये इसलिए नहीं पॉसिबल हो सकता क्योंकि यहाँ पे हम देखें नाइट-, नाइट्रोजन की जो oxidation स्टेट है इन नाइट्रेट आयन वो पहले से ही प्लस फाइव है, और यदि हम इसको फर्दर oxidation करने की कोशिश करें तो it has to lose electrons. अब नाइट्रोजन ने अपना वैलेंस शेल पहले ही खाली कर दिया है, क्योंकि प्लस फाइव oxidation का स्टेट का मतलब ये हो गया कि नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन्स हैं ही नहीं, तो अब वो फर्दर ऑक्सीडाइज नहीं हो सकता, इसलिए नाइट्रेट आयन की oxidation नहीं होगी। जो सेकेंड पॉसिबिलिटी हो जाएगी वो हो जाएगी एच टू ओ can oxidize and it can give half O two plus two H plus ions plus two electrons, और इसका पोटेंशियल जो है माइनस वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट्स है। और इसके साथ यदि हम अब क्योंकि सिल्वर हमने इलेक्ट्रोड लिया है तो it can also participate in the reaction. और जब भी हम इनर्ट इलेक्ट्रोड के बजाय नॉन इनर्ट इलेक्ट्रोड लेंगे तो वो इलेक्ट्रोड भी पार्टिसिपेट कर सकता है इन द रिएक्शन। तो यहाँ सिल्वर जो है वो ऑक्सीडाइज होगा और ये हो जाएगा कि it will, uh, give silver ions plus an electron. अब इस, अब इस केस में यदि हम देखें तो इसका oxidation पोटेंशियल या इसका reduction पोटेंशियल जो हो जाएगा इट इज़ पॉइंट एट जीरो वोल्ट्स और इसका reduction पोटेंशियल हो जाएगा वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट्स। अब यदि हम नंबर लाइन पे देखें, सेम नंबर लाइन वाला कंसेप्ट लगाएं तो ये ज़ीरो है, ये पॉइंट एट वोल्ट है और ये वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट्स है। तो क्योंकि सिल्वर जो है इसके लेफ्ट हैंड साइड पे लाई कर रहा है और जो एलिमेंट लेफ्ट हैंड साइड पे लाई करेगा वो हमेशा ऑक्सीडाइज करेगा, तो यहाँ पे सिल्वर ही ऑक्सीडाइज करेगा और सिल्वर ही रिड्यूस कर रहा है। तो जब हम आपको इस तरीके से क्वेश्चन आता है तो इसमें सिल्वर ऑक्सीडाइज कर रहा है, सिल्वर रिड्यूस कर रहा है, तो ओवरऑल रिएक्शन इस तरीके से हो रहा है। मीन्स हम इसके सिल्वर की प्यूरिफिकेशन, जैसे कॉपर की प्यूरिफिकेशन करते हैं एक इम्प्योर, अ, इलेक्ट्रोड लगा के और एक प्योर इलेक्ट्रोड लगा करके, तो वैसे ही हम सिल्वर की प्यूरिफिकेशन इसमें इस रिएक्शन के थ्रू हम या इस electrolysis के थ्रू हम सिल्वर की प्यूरिफिकेशन कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम इसको डिसाइड करेंगे कि कैसे प्रेफरेंशियली कौन सा आयन जो है वो ऑक्सीडाइज कर सकता है और कौन सा आयन रिड्यूस कर सकता है। पर ये कंडीशन तभी पॉसिबल होगी जब एक से ज़्यादा कैटायंस या एक से ज़्यादा एनायंस हैं सोल्यूशन में। तो ये थे चार डिफरेंट टाइप के कंसेप्ट preferential electrolysis के साथ एसोसिएटेड, और जितने भी आप एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस देखेंगे वो सारे कहीं ना कहीं इन कंसेप्ट्स के आसपास ही रिवॉल्व कर रहे होते हैं। और यदि आपको इसमें से किसी भी कंसेप्ट में क्लैरिटी क्रिएट नहीं हुई हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें and I will definitely get back on that comment. आप मेरे इस एपिसोड को लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do consider subscribing my channel and don't forget to hit the bell icon. आप मुझे सोशल प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर सकते हैं and thanks for watching this episode.